नमस्कार, Quick India चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि snapchat पर two factor authentication कैसे लगाते हैं, यानी कि इनेबल करते हैं। तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। snapchat पर two factor authentication लगाने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में snapchat ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको एक प्रोफाइल आइकन का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको इस प्रोफाइल आइकन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको इस सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक two factor authentication का ऑप्शन मिलेगा। आपको बता दें कि two factor authentication लगाने से आपका जो account है वह सेफ्टी में आपको बहुत ही अच्छा हो जाता है, क्योंकि अगर आपका snapchat का पासवर्ड किसी को पता भी चल जाता है तो वह आपका account लॉगिन नहीं कर पाएगा, क्योंकि यहाँ पर two factor authentication में जो आप मोबाइल नंबर दीजिएगा उस मोबाइल नंबर पर एक कोड जाता है, उस कोड को डालने के बाद ही snapchat का account लॉगिन होता है। तो two factor authentication लगाने के लिए सबसे पहले आपको आपको यहाँ पर two factor authentication के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद नीचे में आपको एक कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलता है। अगर आप यहाँ पर एसएमएस वेरिफिकेशन से इसको करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एसएमएस वेरिफिकेशन का यूज कर लेना है। अगर आप यहाँ पर ऑथेंटिकेशन ऐप का यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ऑथेंटिकेशन ऐप पे क्लिक करना है। अच्छा यही होगा कि आप एसएमएस वेरिफिकेशन से आप इसको यूज करें। तो चलिए यहाँ पर हम एसएमएस वेरिफिकेशन से यहाँ पर इसको यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम एसएमएस वेरिफिकेशन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप इस account में जो भी मोबाइल नंबर दिए होंगे उस पर एक ओटीपी आएगा। अगर वो मोबाइल नंबर इसमें लगा होगा तो ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा, जैसा कि मेरा हुआ है। अगर आप दूसरे फ़ोन में यह मोबाइल नंबर लगाए होंगे तो उस पर कोड जाएगा, उस कोड को आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक जनरेट का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको जनरेट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका पासवर्ड मांगेगा। यहाँ पर जो भी आपका snapchat का पासवर्ड है उसको डाल लेना है। तो चलिए यहाँ पर हम अपना पासवर्ड डाल लेते हैं। पासवर्ड फिलअप करने के बाद नीचे में आपको एक कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक रिकवरी कोड मिलेगा। आपको इस कोड को कॉपी कर लेना है या आपका इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है, क्योंकि यह कोड आपको काम देगा, तो इस कोड को आपको रख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको I wrote it down के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आप जब भी अपना account को लॉग लॉग आउट कीजिएगा, उसके बाद आपको लॉगिन करने के लिए आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड जाएगा। उस कोड को डालने के बाद ही आपका जो account है वह लॉगिन होगा और यह आपका बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो आपको बता दें कि आप भी इसी तरह से आप अपने snapchat पर two factor authentication enable कर सकते हैं, यानी कि लगा सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।